तो वहीं टाइम्स नाउ नवभारत के सवालों से किस तरीके से आनंद शर्मा भागे, ये आपको दिखाते हैं। मनीष तिवारी पर पूछे गए सवालों का जवाब आनंद शर्मा की तरफ से नहीं दिया गया। मनीष तिवारी की किताब पर टाइम्स नाउ नवभारत ने सवाल पूछा था। उन्होंने कहा कि मैं डिबेट में नहीं जाना चाहता। यह कहकर के आनंद शर्मा वहां से निकले। उन्होंने कहा कि हमने जो कदम उठाए वो कदम बिल्कुल सही थे। दरअसल आपको बता दें कि मनीष तिवारी की किताब लॉन्च होने वाली रूपा पब्लिकेशन से। मनीष तिवारी की उसी किताब में का एक अंश सामने आया। उस अंश में लिखा गया कि मुंबई हमलों के बाद तत्कालीन सरकार की तरफ से जो कदम उठाए जाने चाहिए थे वो तत्कालीन सरकार के द्वारा उठाए गए कदम नाकाफी साबित थे। उन्होंने कहा कि संयम शक्ति का परिचायक नहीं होता है, ये कहा मनीष तिवारी ने, जबकि उस वक्त वो अलग अलग चैनल्स पर अलग अलग प्लेटफॉर्म पर पार्टी का पक्ष भी रखते आते थे। इसी को लेकर के आनंद शर्मा से सवाल किया गया तो उनकी प्रतिक्रिया क्या रही, ये दिखाते हैं आपको।
एक बात करो, अंबेडकर से कहाँ मुंबई चले गए? रुकिए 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 रुकिए। दूसरा सवाल तो व्यर्थ है। वो ये प्रश्न वहीं करेंगे अभी जब मैं बस जी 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 मैं इसमें नहीं जा रहा। मुझे मालूम है जो हमने कदम उठाए थे ठीक थे, निर्णय भी ठीक थे, बाकी मैं बहस में नहीं जाता। अरे एक बात करो, अंबेडकर से कहाँ मुंबई चले गए? रुकिए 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 रुकिए। दूसरा सवाल तो व्यर्थ है। वो ये प्रश्न वहीं करेंगे अभी जब मैं बस जी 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 मैं इसमें नहीं जा रहा। मुझे मालूम है जो हमने कदम उठाए थे ठीक थे, निर्णय भी ठीक थे, बाकी मैं बहस में नहीं जाता।
हमारे सहयोगी प्रशांत हमारे साथ जुड़ चुके हैं। प्रशांत, अगर वो मानते हैं कदम सही थे तो इस सवाल का जवाब देने में हर्ज किया था कि मनीष तिवारी जो लिख रहे हैं वो क्यों लिख रहे हैं?
देखिए, सवाल बिल्कुल सीधा था जो रिपोर्टरों ने आनंद शर्मा से पूछा। आनंद शर्मा भी जी ट्वेंटी थ्री से आते हैं और ऐसा सभी जानते हैं, ऐसा ही आउट इन ओपन है कि आनंद शर्मा उस ग्रुप को रिप्रेजेंट करते हैं जो ग्रुप कांग्रेस के अंदर ही बदलाव चाहती है। कांग्रेस के अंदर कई तरह के बदलाव का उन्होंने आइडिया भी दिया है अलग अलग फोरम पे। सवाल साफ था कि क्या जो मनीष तिवारी ने अपनी किताब में लिखा कि संयम बरती गई, वो प्रोएक्टिव मेजर्स नहीं लिए गए, रिएक्शन नहीं लिया गया छब्बीस ग्यारह के बाद, क्या वो उनकी बात से इत्तेफाक रखते हैं? तो पहले वो ना नुकुर करते नजर आए, पहले वो बचते नजर आए, फिर जाते हुए ये कहते हैं कि जो निर्णय लिया गया था सही था और जो कहना था मैं कह चुका हूं। तो कहीं ना कहीं ये बहुत बड़े सवाल खड़े करता है कि क्या मनीष तिवारी जी ट्वेंटी थ्री में भी अलग थलग पड़ गए हैं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी ने एक तरह से पूरी तरह से उनके इस किताब से किनारा किया है। अगर आप कांग्रेस के आधिकारिक एक ग्रुप से आते हैं, जब उनसे ये सवाल किया गया तो वो इस सवालों से बचते हुए नजर आए जाके करें। तो ये बयान आनंद शर्मा की तरफ से आया है। आपको बता दें कि आनंद शर्मा आज काफ़ी लंबे अंतराल के बाद एआईसीसी हेडक्वार्टर्स में कांग्रेस के फोरम से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए देखे गए, क्योंकि आनंद शर्मा पिछले पार्लियामेंट सेशन के बाद से ही आ, कोई कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं किया था।
जी।
कांग्रेस के किसी आधिकारिक फंक्शन में भी कभी दिखाई पड़ते हैं। और जिस तरह से जी ट्वेंटी थ्री का फिर से एक बार अटैक आया, जब कपिल सिब्बल ने बाहर आके कांग्रेस की जो नेतृत्व है उन पर निशाना साधा, उसके बाद से आनंद शर्मा भी कहीं ना कहीं सुर में सुर मिलाते हुए नजर आए थे। मगर आज कांग्रेस के आधिकारिक पटल से आनंद शर्मा का प्रेस कॉन्फ्रेंस था, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये सवाल पूछा गया और कहीं ना कहीं बचते हुए नजर आए।
जी बिल्कुल, शुक्रिया प्रशांत आपका हमको जुड़ने के लिए और ये जानकारी पहुंचाने के लिए। तो ये आनंद शर्मा को आपने देखा, ये सुना उन्होंने कि जब हमारे सहयोगी ने उनसे सवाल पूछा कि मनीष तिवारी की किताब के अंश पर आपकी प्रतिक्रिया क्या है, जबकि कांग्रेस का ऑफिशियल स्टैंड ये था कि इस मामले में हम कुछ भी कहना नहीं चाहते, किताब अभी पब्लिश नहीं हुई है और किताबों के ऊपर टिप्पणी करना हम नहीं चाहते। ये कहा गया था कुछ वक्त पहले रणदीप सुरजेवाला की तरफ से। आनंद शर्मा जो ये कांग्रेस के पटल से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, जैसा कि हमारे सहयोगी प्रशांत ने भी जिक्र किया कि आनंद शर्मा जी तेईस के सदस्य हैं। जी तेईस वो समूह माना जाता है कांग्रेस के अंदर का एक समूह जो कि कांग्रेस के असंतुष्ट नेताओं का समूह है, जो मौजूदा हाईकमान के फैसलों से खुश नहीं है। पिछले बजट सेशन के बाद से आनंद शर्मा कांग्रेस के जो ऑफिशियल स्टैंड्स होते हैं, ऑफिशियल मीटिंग्स होती हैं, पार्टीज होती हैं, उनसे दूरी बनाते हुए देखे गए। अब अचानक से बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को लेकर के आज संविधान दिवस को लेकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, लेकिन उसी संविधान दिवस में जब उनसे मनीष तिवारी की किताब के बारे में सवाल पूछा गया तो आनंद शर्मा झेप गए। उन्होंने कहा कि कहां अंबेडकर से आप सीधा मुंबई पर चले गए हैं।